असलाम लेकुम मैं हूँ डॉक्टर मर्यम नूर, प्लास्टिक और रिकंस्रॉक्टिव सरजन फ्रम अल्खलीज क्लिनिक्स आज हम बात करेंगे वाइटमिन ई उसके बेनिफिट्स के बारे में और हम किन सोर्से से वाइटमिन ई हासिल कर सकते हैं और उसको किस तरह अपनी डेली रुटीन में इस्तेमाल कर सकते हैं वाइटमिन एक ऐसा न्यूट्रियंट है जो के आपके बॉड़ी के बहुत सारे और्गन फंक्शन को मेंटेन करने में हल्प करता है वाइटमिन ई एक आंटी ऑक्सिडन के तौर पर भी काम करता है जिसका मतलब यह है कि यह आपकी बॉड़ी को बहुत सारे जो क्यमिकल और फ्री रेडिकल स्ट्रेस से आपकी बॉड़ी कुजरती है यह उनसे प्रिवेंट करता है आपकी बॉड़ी को और एक हेल्थी एंव फिल ख़्जियन और अपकी स्किर्थ कि अधर प्रेम इर अज़ेट रिजेंग तो इसके को बडम करता है उसको ब्रॉमारेट करने में एक यह ने गते एंपके ऑजते है इसके अंदर आपके इसके विसें के अधर लॉड़ी सिर्श malaise के नोग होती है उनगो को अनने एज आपकी बॉडी में तो उस तरह की कंडिशन को काउंटराइक करने में भी यह help कर सकती है अगर हम इसके और बेनेफिट्स देखें तो वाइटमिन E जो है वो दिल के अमरास में भी करने में वाइटमीन आपकी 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 अच्विजन लॉस होता है उसकी प्रेवेंशन में वी किसी हद तक यह कारामत साथ है अधर दन दाट यह brain और age related जो senile issues produce होते हैं उनको counteract करने में भी आपकी help करता है अब सवाल यहाता है कि vitamin E आपको किन sources से मिल सकता है vitamins E जो है वो natural sources से भी मिल सकता है जैसे कि plant based oils होते है canola oil या sunflower oil या उनसे मिल सकता है उसके लावा green leafy vegetables से भी मिल सकता है आपको nuts से मिल सकता है especially peanuts और आजकल तो उनका season भी आने वाला है तो आप इन चीजों का फाइदा उठा सकते हैं अगर आप इन natural sources से नहीं लेना चाते हैं तो इसके बहुत सारे market में supplements भी available हैं that give you the recommended dose जो के आपको चाहिए होती है and that's easy to use as well आप vitamin E हमें चाहिए के हम अपनी diet में या अपने lifestyle में vitamin E को add करें और इसके benefits से हम फादा उठाएं अगर इससे related आपकी कोई सवाल है या आपकी कोई queries हैं तो आप हम से contact कर सकते हैं शुक्रिया